तो आखिरकार वो दिन आ गया है जब राज्य के मुखिया को उनकी सेना मिलने वाली है। इतने दिनों से चल रहे कयासों पर आज फाइनली मुहर लग जाएगी। सभी विधायकों की सांसें हलक में अटकी है। इतने दिनों से उनमें से कि उनकी किस्मत चमकती है या नहीं, किसकी उम्मीदों पर पानी फिरता है, किसकी किस्मत चमकती है, ये आज सवा तीन बजे तक स्पष्ट हो ही जाएगा। राजनीतिक विश्लेषक ये कहते हैं कि संभवतः राजस्थान में ये पहला मामला ही होगा जब चुनाव परिणाम में किसी पार्टी को स्पष्ट बहुमत मिलने के पच्चीस दिन बाद तक मंत्रिमंडल विस्तार न हुआ हो। इससे पहले अशोक गहलोत हो या वसुंधरा राजे, जब भी मुख्यमंत्री बने इन्होंने जल्दी ही टीम अपनी गठित कर ली और बड़े डिसीजन भी लेने शुरू कर दिए थे। लेकिन आज यानी शनिवार को राजस्थान में फाइनली मंत्रिमंडल विस्तार होने जा रहा है और सुबह से ही विधायकों की दौड़ जो है वो अपने घर से Jaipur के लिए शुरू भी हो गई। Udaipur जिले के छह में से चार विधायक Jaipur निकल चुके हैं तो दो तैयारी में हैं। राजसमंद की नाथद्वारा सीट से जीते विश्वराज सिंह Mewar को भी सुबह अपने Udaipur घर से Jaipur के लिए वो रवाना हो गए। विधायकों के पास फोन तो नहीं आया है लेकिन सब Jaipur जरूर पहुंच रहे हैं। अब वल्लभनगर और गोगुंदा विधायक अपने घर पर हैं लेकिन वे भी Jaipur जाने की तैयारी कर चुके हैं और ऐसे में सी एम का नाम आया वैसे ही विधायकों की लाइन में से किसी का भी नाम ऐन वक्त पर ऐलान कर भाजपा जरा चौंका सकती है। Udaipur रहने वाले नाथद्वारा विधायक विश्वराज सिंह Mewar सुबह पांच बजे गुलाबबाग के आगे समोरबाग स्थित अपने घर से Jaipur के लिए रवाना हुए। वहीं Udaipur शहर विधायक ताराचंद जैन भी चित्तौड़गढ़ क्रॉस करके आगे निकल चुके हैं। झाड़ोल विधायक बाबूलाल खराड़ी भी राजसमंद क्रॉस कर आगे निकल चुके हैं और सलूम्बर विधायक अमृतलाल मीणा जो है वो किशनगढ़ पहुंच गए और Jaipur पहुंचने ही वाले होंगे। वल्लभनगर विधायक उदयलाल डांगी अभी घर पर ही थे और अब Jaipur निकलने की तैयारी में हैं। गोगुंदा विधायक प्रताप गमेती गोगुंदा हैं। Udaipur ग्रामीण विधायक फूल सिंह मीणा Udaipur में नहीं है, वे पारिवारिक शोक होने से अपने गांव बूंदी के पास हैं और वहीं से वो Jaipur पहुंचेंगे। दोपहर सवा तीन बजे राज्यपाल कलराज मिश्र नए मंत्रियों को शपथ दिलाएंगे। मंत्रिमंडल के नामों पर फाइनल मुहर शुक्रवार शाम दिल्ली में लगी है और शपथ से पहले सी एम भजनलाल राज्यपाल कलराज मिश्र से मुलाकात करने राजभवन पहुंचे और मंत्री पद की शपथ लेने वाले विधायकों की लिस्ट भी सौंप दी है। इधर मंत्री पद की शपथ लेने के लिए विधायकों के पास अब फोन पहुंचना शुरू हो गए हैं। श्री माधोपुर विधायक जाबर सिंह खर्रा के पास शपथ के लिए फोन आया है, वे Jaipur पहुंच गए हैं। जाबर सिंह ने खुद मीडिया में इसकी पुष्टि की है। उन्होंने कहा कि भाजपा नेतृत्व का आभार जो उन्होंने मंत्री बनाने योग्य समझा है। अब मंत्री बनने वाले विधायक पहले बी जे पी ऑफिस पहुंचेंगे। बी जे पी ऑफिस से मंत्री बनने वाले विधायकों को तिलक लगाकर रवाना किया जाएगा। महिला मोर्चा की जो पदाधिकारी हैं वो तिलक लगाकर स्वागत करेंगी। ये पुरानी परंपरा है और इस बार भी इस परंपरा को निभाया जाएगा। राजेंद्र राठौड़ कहते हैं कि भजनलाल सरकार में अनुभव के साथ नए चेहरे को भी मंत्रिमंडल में मौका दिया जाएगा। ये मंत्रिमंडल बिल्कुल संतुलित होगा और जन भावनाओं के अनुरूप होगा। अब खुद को मंत्री बनाए जाने के सवाल पर राठौड़ कहते हैं कि देखिए, मैं पराजित व्यक्ति हूं, इसलिए मेरा कोई अधिकार भी नहीं बनता। पार्टी जो काम देगी करूंगा। गढ़ी विधायक कैलाश मीणा Udaipur से Jaipur फ्लाइट से पहुंचे। Udaipur विधायक ताराचंद जैन जो हैं वो Jaipur रवाना होने से पहले परिजनों ने उनको तिलक लगाया है। सूत्रों के अनुसार बुधवार देर रात तक मुख्यमंत्री भजनलाल शर्मा, प्रदेश अध्यक्ष सी पी जोशी, वरिष्ठ नेता राजेंद्र राठौड़ और प्रदेश सह प्रभारी विजया राहटकर के बीच लंबी बैठक हुई थी। बताया जा रहा है कि इस बैठक में लगभग सभी नाम फाइनल कर लिए गए थे। Vagad की और खासकर आदिवासी नेता की अगर बात करें तो BAP के प्रभाव को कम करने में दो से तीन मंत्री बनाए जा सकते हैं। आदिवासी बहुल क्षेत्रों में भारत आदिवासी पार्टी के बढ़ते प्रभाव को देखते हुए इस इलाके से नए चेहरों को अब मंत्री बनाया जाएगा। Mewar और आदिवासी बेल्ट में बीजेपी हमेशा से मजबूत रही है और इस बार भी Mewar में बीजेपी ने अच्छा प्रदर्शन किया, लेकिन आदिवासी इलाके में BAP ने उनकी चिंताएं जरा बढ़ा दी है। आदिवासी इलाके से दो से तीन मंत्री बनाए जा सकते हैं। फूल सिंह मीणा की अगर बात करें तो Udaipur ग्रामीण सीट से तीसरी बार विधायक बने हैं। बीजेपी के प्रमुख आदिवासी चेहरों में ये शामिल है। शंकरलाल डेचा की बात करें तो डूंगरपुर से एकमात्र विधायक हैं, सागवाड़ा सीट से जीते हैं। बीजेपी BAP के प्रभाव को देखते हुए इन्हें भी मंत्री बनाया जा सकता है। कैलाश मीणा की बात करें तो बांसवाड़ा की गढ़ी सीट से दूसरी बार विधायक बने हैं। बीटीपी और BAP के प्रभाव को काउंटर करने के लिए इन्हें मंत्री बनाया जा सकता है। तो अब देखिए क्या होता है, सवा तीन बजे सब कुछ साफ हो जाएगा। Vagad और Mewar को भी मंत्रिमंडल में तवज्जो मिलती है या नहीं मिलती है, कितनी मिलती है, ये भी साफ हो जाएगा। क्योंकि अब तक कहा यही जाता है कि Mewar जिसने जीत लिया है राज्य वही जीतता है। अब देखना होगा कि यहाँ तवज्जो Mewar और Vagad को कितनी मिल पाती है।